Good afternoon, welcome to K six. आज अपने तेलंगाना के सीएम के चंद्रशेखर साहब की बर्थडे थी. आज अपने बोधन में Mla शकील आमिर के मिसेस उनके अरेंजमेंट्स में बर्थडे पार्टिसिपेट हुए. जो जो प्रोग्राम्स है उसमें उनसे बात करके मालूम कर लेंगे. बोलिए मैडम.
నమస్తే అందరికీ. ఈరోజు CM KCR sir birthday seventeenth ఫిబ్రవరికి. అయితే అందరు చాలా ఖుషి ఉన్నారు, అందరు చాలా మంచిగా బర్త్డే సెలబ్రేట్ చేసినారు. ఇక్కడ ఇక్కడ కాదు, బోధన్ మొత్తం కాన్స్టిట్యున్సీలో మొత్తం మంచిగా సెలబ్రేట్ సెలబ్రేషన్ చేసినారు. ఎంద- ఎందుకంటే ఆ, మనకి ఆ, మన మన సీఎం కేసీఆర్ సార్ చాలా మంచి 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 మంచు ఆ, మంచి ఇంకా ఏంటంటే సెక్యులర్ సీఎం, చాలా సెక్యులర్ సీఎం. తెలంగాణలో మన తెలంగాణ ఏదేదే స్కీమ్స్ పెట్టినారు సార్, అది చాలా మంచి స్కీమ్స్ పెట్టినారు. ఆ స్కీమ్ అందరూ కావాలి అని భారత్ మొత్తం భారతదేశం కావాలి అని అనుకుంటున్నారు. దానికోసం మనం ఆ, మేము టీఆర్ఎస్ నుంచి బీఆర్ఎస్కు వెళ్ళిపోయినా ఇప్పుడు ఇప్పుడు నెక్స్ట్ ఎలక్షన్లో ఇక్కడ తెలంగాణను ఎట్- ఎట్లా మన జంగ జెండా పింక్ అంద అంతర్ అంద అంత జగ్గా చేసినారు, అట్లనే సేమ్ మొత్తం భారత్లో కూడా చేయాలి అని మా అందరి ఉద్దేశం ఉంది. ఇంకా భారత్ వాళ్ళు కూడా ఉద్దేశం ఉంది అందరికీ సీఎం కేసీఆర్ సార్కి తీసుకురావాలి అని. అయితే ఈ బర్త్డే రోజు అందరూ అదే ఆ, పూజ చేస్తున్నారు. ఇది ఈరోజు ఫ్రైడే కూడా नमाज में भी दुआ हो रही, मंदिर में भी पूजा हो रही कि सीएम केसीआर साहब को कामयाबी और कामयाबी कदम कदम पे उनको कामयाबी मिले और उनको सीएम से इंशाल्लाह पीएम भी बना दे. और हमारे तेलंगाना के जो स्कीम्स है वो इतने प्यारे स्कीम्स है, यानी कि बच्चा पैदा होने से लेके हम बूढ़े होए होए तक वो सारे स्कीम्स और हमारे फार्मर्स के लिए स्कीम्स, हर एक चीज़ के लिए, लाइट का, पानी का, जो जो प्रॉब्लम्स था वो सारे प्रॉब्लम्स अभी तक के जो जो गवर्नमेंट से हम लोग जितने प्रॉब्लम्स सहे वो पूरे प्रॉब्लम्स इस तेलंगाना की गवर्नमेंट के बाद ख़त्म हो चुके हैं. तो उसको लेके लोग इतना खुश है. अभी हम नांदेड़ में मीटिंग करके आए, लेकिन आज नांदेड़ में भी सेलिब्रेट किया जा रहा है सीएम केसीआर साहब का बर्थडे बड़ी धूमधाम से. इससे खुशी की बात और क्या होंगी हम लोगों के लिए.
तेलंगाना में कई स्कीमा है, वो स्कीमों को देख के अपने केसीआर साहब के बारे में क्या बोल रहे हैं?
बहुत खुश हो रहे, वही बोल रहे कि हमारा बेटा हमारे को नहीं देख रहा, हमारे सीएम साहब हमारे को बे, बा- बेटे के जैसा देख रहे, हमारे हमारे औलाद हमारे को ऐसा नहीं देख रही, हमारे सीएम साहब हमारे को हमारे बेटों के जैसा देख रहे, हमारे भाई के जैसा देख रहे. इससे खुशी की बात क्या हो सकती? कोई आपको एक वक्त की रोटी खिलाए तो आपको कितनी दुआ निकलती. सीएम साहब तो महीने को पेंशन दे रहे, बच्चा पैदा होने को पैसे दे रहे हैं, नौ मंथ का पूरा पैकेज दे रहे हैं, खाना, अंडे, हर एक चीज़, राशन है, कपड़े है. केसीआर साहब फिर बच्चा और बच्ची में डिफरेंस रख के हज़ार रुपये लड़की को एक्स्ट्रा दे रहे, बच्ची पैदा हो गई हो गई बोले तो अपन परेशान हो जाते. माइनॉरिटी वालों के लिए फ्री स्कूल्स दे रहे हैं जहाँ पर फीस भी बनने की ज़रूरत नहीं है, यूनिफॉर्म नहीं, खाना नहीं, कुछ नहीं, आपको सिर्फ अपने बच्चों को छोड़ के के जी टू पी जी पढ़ा के निकालने का है. तो इस कदर अच्छे अच्छे प्रोग्राम से हॉस्पिटल, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स वो भी इतने अच्छे हो गए, प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी बोल रहे हैं हमारे पास पेशेंट्स नहीं आ रहे. इससे और क्या बात चाहिए बताइए. अच्छे ऑपरेशंस भी हो रहे, अच्छे और जिसको आँख नहीं कमज़ोर है जिसके अभी वो भी प्रोग्राम चल रहा है तो उसके लिए तो ऐसी मतलब दिल से बड़ों की दुआ निकल रही बच्चों की दुआ निकल रही है कि किस कदर के सी आर साहब छोटी सी छोटी चीज़ चीज़ को सोच के अपनी गवर्नमेंट के लिए, अपनी पब्लिक के लिए मैं और क्या कर सकता हूँ और क्या बेहतर कर सकता हूँ बोल के एक एक सोच सोच के नई नई स्कीम्स डाल के लोगों का दिल जीत रहे हैं हर जगह।
मेन अपने पास तेलंगाना में शादी मुबारक कल्याण लक्ष्मी ले रहे हो अभी। अब एक एक बच्चे की शादी करना बोलता आस पास वाले एक हज़ार रुपये नहीं दे रहे। केसीआर साहब एक लाख एक लाख रुपये दे रहे उसमें बारे में क्या बोल रहे हैं?
मैं तो हर जगह यही बोल रही हूँ और मैं नहीं और लोगों भी यही बोल रहे हैं कि आज हम कटोरी भर के शक्कर लेने गए तो कल दूसरी लोग वही ज़रा थोड़ी बड़ी कटोरी लेके आ जाते लेने के लिए। लेकिन के सी आर सी एम साहब हमारे एक लाख रुपए दे रहे जो बहुत ही बड़ी रकम है, हर गरीब का इतना भला हो रहा है और काफ़ी सारे कल आप अब तीन चार दिन से मिला के मेरे ख्याल से टोटल कॉन्स्टेंसी में मोर देन टू करोड़ के चेक्स आ गए हैं अभी तक। चार पाँच दिन की बात कर रही हूँ मैं सिर्फ अभी, और तो और चेक्स आ ही रहे हैं। तो इस तरह एक लाख रुपये बहुत बड़ी रकम है किसी भी घर में किसी भी बच्ची की शादी के लिए बहुत बड़ी बात है। अड़ोस पड़ोस तो छोड़ दो, अपने खुद के रिश्तेदार भी उसको सपोर्ट नहीं करते, सौ पचास रुपये हज़ार रुपये भी नहीं देते और दिए भी तो वापस देना पड़ता है। लेकिन के सी आर सी एम साहब के पास तो वापस देने का लेने का कुछ नहीं, सिर्फ देने का और देने का और देने का ही दिल है। अल्लाह उनको और बरकत दे।
कौन सी गवर्नमेंट भी बच्चों की वजह से पढ़ाई के वास्ते कौन कोई भी नहीं सोचा। अपने तेलंगाना सीएम साहब माइनॉरिटी स्कूल रहें दो गुरुकुल पढ़ रहें दो मॉडल स्कूल रहें दो उसमें बहुत बेहतरीन तालीम दिया जा रहा है। उसके बारे में क्या बोलते हैं आप?
सीएम केसीआर साहब को यही था, जैसे मैं आपको बता चुकी हूँ कि वो सेक्युलर Mla सेक्युलर सीएम है, तो वो काफ़ी टाइम से एमपी भी रह चुके हैं, Mla भी रह चुके हैं और वो कई सारे मिनिस्टर्स भी रह चुके हैं। तो वो वक्त पे उन्होंने देखे कि मुस्लिम्स किस कदर, मिनॉरिटी स्पेशली किस कदर परेशान है, उनके पास पैसे भी नहीं है बच्चों को पढ़ाने के लिए, फ़ीस देने के लिए भी पैसे नहीं है, तो उनके लिए क्या। इसलिए तो मैं बता रही हूँ हर एक बाल से बारीक से बारीक चीज़ को सोच सोच के बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, बूढ़ों के लिए, प्रेग्नेंट वुमेंस के लिए, फार्मर्स के लिए, बेवा औरतों के लिए, हर एक के लिए इतना सोच सोच के रखे। अगर स्कूल रखे तो फीस देना पड़ेगा, अगर स्कूल रखे तो बुक्स देना पड़ेगा, अगर स्कूल रखे तो बैग देना पड़ेगा, वो सब चीज़ें निकाल दे। यहाँ तक कि तीन टाइम का अच्छा खाना, मैं खुद जाके खाना खा के टाइम पे गरम गरम तीन टाइम का खाना आता है, एक टाइम का स्नैक आता है, रोज़ दूध आता है, रोज़ अंडे आते हैं, जो कोई भी अफोर्ड नहीं कर सकते। टाइम टू टाइम बच्चों को कोई खाना नहीं खिला सकता है, कोई नहीं देख सकता है। जिस कदर अच्छी एजुकेशन दे के बच्चों को आगे बढ़ना, बच्चों को तालीम मिलना, बच्चों को आगे बढ़ना, बच्चे पढ़ लिख के कुछ बन जाना, उनकी यही ख्वाहिश है। और मैं भी रिक्वेस्ट करूँगी पेरेंट्स से कि आप लोग टिमरिस के गर्ल्स या बॉयज़ स्कूल में हॉस्टल्स में बच्चों को डालिए। मैं भी ये डोर टू डोर भी प्रोग्राम्स करी हूँ और अभी भी आप सबसे पेरेंट्स से मैं दिल से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अपने बच्चों को पढ़ाइए और आगे बढ़ाइए। जब हमारे के सी आर सी एम साहब अपने को ये अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं तो आप लोग भी इसको भरपूर इसका फ़ायदा उठाइए।
तेलंगाना सीएम साहब स्कीम लगाए हैं बोधन का आवाम को आप क्या बोलना चाह रहे हैं?
नहीं, नहीं समझी मैं।
तेलंगाना सीएम की स्कीमा सारी स्कीमा है। अपने बोधन के पीपल्स को क्या बोलना चाह रहे हैं आप?
मैं बोधन के लोगों के सीएम से केसीआर साहब को थैंक यू बोलना चाहूँगी, क्योंकि हर कोई सीएम केसीआर को दुआओं के सिवा कुछ नहीं दे रहे और जितने स्कीमात वो रखे हैं आज तक कोई भी गवर्नमेंट रखी भी नहीं है और रखी भी तो झूठ बोली है, झूठ बोली है, झूठ बोली है, कुछ नहीं मिला है। लेकिन हमारे तेलंगाना में हमने जो जो भी बोला है, हमारे सीएम साहब ने जो जो भी बोला है वो सब किया है, तो यहाँ के लोग बहुत ही खुश हैं। और जब भी मैं कहीं भी जाती हूँ या Mla साहब जाते हैं, अभी रिसेंटली Mla साहब का मना उरु मना मना उरु मना पट्टनम का जो प्रोग्राम था उसमें भी सर को पकड़ पकड़ के बोल रहे थे कि हमारे घर में हर घर में चार पांच स्कीम्स तो आराम से आए हैं और हर घर में दो दो तीन तीन शादियाँ, ऐसा नहीं है कि एक शादी को एक ही मिलेंगे, हर घर में दो दो तीन तीन शादी भी हो रहे हैं तो दो दो तीन तीन भी चेक्स मिले हैं, दो दो महीने में तीन तीन महीने में साल में भी चार पांच बच्चों के चेक्स मिले हैं शादी मुबारक के। तो उस तरह लोग काफ़ी खुश हैं। लोग तो यही बोल रहे हैं कि हमें तो यही गवर्नमेंट चाहिए, क्योंकि जो ये गवर्नमेंट प्रॉमिस करी है वो हमको सब मिल रहा है, इसके अलावा हमको कुछ नहीं चाहिए। और बहुत खुश है, दिल से खुश है। और मैं बोधन की आवाम की तरफ से सीएम केसीआर साहब को मैं दिल से शुक्रिया कहना चाहूँगी।
तेलंगाना के सीएम बने जब से और अपने आली जनाब शकील साहब Mla बने जब से अपने टोटल अपने को बोधन कॉन्स्टिट्यूंसी कल्याण लक्ष्मी और शादी मुबारक कहते आए मैडम।
शादी मुबारक अभी तक बोधन कॉन्स्टिट्यूंसी को टोटल थर्टी करोड़ आए अभी तक का शादी मुबारक कल्याण लक्ष्मी मिला के अभी तक का थर्टी करोड़ आए, जो कि बहुत ही बड़ा रकम है। एक कॉन्स्टिट्यूंसी को इतना बड़ा अमाउंट आना बोले तो बहुत बड़ी बात है।
अभी तक अपनी पेंशन कितने आदमी देवे हो अभी?
पेंशन हर महीना forty forty six thousand seven forty लोगों को आ रहा है बेनिफिशरी जो है, और nine crore eighty two lakhs अभी तक दिया एवरी मंथ दिया जा रहा है, यहाँ पर बोधन कॉन्स्टिट्यूंसी में दिया जा रहा है सिर्फ। तो ये भी काफ़ी बड़ा अमाउंट है। तो चाहे वो शादी मुबारक रहने दीजिए, चाहे वो पेंशन रहने दीजिए, चाहे वो एनीथिंग, इतने स्कीम्स आ रहे हैं। अभी तो मैं आपको दो बड़े अमाउंट्स ये बता रही हूँ, शादी मुबारक और कल्याण लक्ष्मी का अभी तक थर्टी करोड़ आया है। और पर मंथ जो हमको आ रहा है बेनिफिशरी जो हमारे पेंशन के है वो है nine crore eighty two lakhs per month.